भाई साहब, बाजार उस दो राय पे खड़ा है जहां नीचे गिरना और ऊपर जाना, दोनों शक्तियां बाजार में काम कर सकती हैं। तो इस वक्त हमें ऐसे शेयर, जैसे हमें लगता है, मेरे को लगता है पर्सनली कि बाजार में 20% का इंडेक्स लेवल पे करेक्शन आना चाहिए, 20%, 25%, 20% से ऊपर का, यानी बाजार कहीं ना कहीं 20% ही पकड़े तो 21,000 लेवल और उससे ज़्यादा पकड़े तो 20,000 लेवल, और ईयरली लो आना चाहिए। तो ईयरली लो अगर इसी महीने तक आ जाता है एक आध डेढ़ महीने के अंदर, तो वो लगभग 21 के नीचे का होना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। पर अब ऑपरेटर तो सर्वोपरि है, तो वो बाजार को मैनिपुलेट कर सकता है। हो सकता है इंडेक्स ना आए 20,000 के लेवल तक, लेकिन ऐसे ढेरों शेयर आएंगे बाजार के अंदर जो 20,000 के नीचे के लेवल पे भी आ जाए। तो कामयाब इन्वेस्टर वो है जो ऐसे शेयर को पकड़ के खरीद पाए। तो ये चीज़ होती है बस समझने की, इसको मैंने बहुत डिटेल में आज की वीडियो में चर्चा की। तो मैं यही कहूँगा, ये वक्त वो है जिसमें जीत उसी की होगी जिसके अंदर कन्विक्शन होगा, विश्वास होगा। जो एक कहते हैं ना बढ़िया गाना है वो जो अपना हम गाते हैं कई बारी, भाई जीत जाएंगे हम, जीत जाएंगे हम, प्रभु अगर संग है। प्रभु का साथ हमें इसलिए जरूरी चाहिए, प्रभु हमारे लिए बाजार नहीं गिराएगा, प्रभु हमारे दिमाग में ऐसी बुद्धि डाल देगा जिस बुद्धि की मदद से, ऐसी बातें डाल देगा जिस बातों की मदद से अगर इंडेक्स लेवल पे बाजार ना भी गिरा 20,000 के लेवल तक, हम ऐसे शेयरों को पकड़ लेंगे जो 20,000 से के लेवल के नीचे के रेटों पे भी अवेलेबल है। वो हमारी अपनी भगवान की द्वारा बुद्धि में ऐसी बातें डालने से ही हम काम कर पाएंगे। तो ऐसे मौके पे हम ये नहीं सोच सकते कि इंडेक्स जब 20,000 21,000 आ जाएगा तभी खरीदेंगे। अगर हम शेयर वाइज काम कर रहे हैं तो हमें ऐसे ढेरों मौके मिल रहे हैं ऐसे शेयरों में जिनकी हमने आज एग्जाम्पल के द्वारा बात करी है। मैं फिर रिपीट कर दूं, कोई बाय सेल recommendation नहीं है। आप बात करते हैं तो भाई साहब एग्जाम्पल तो देना ही पड़ता है, नहीं तो समझेंगे कैसे, उसको मैं सब्सटेंशिएट कैसे करूँगा। तो ये बात थी आज की वीडियो, बहुत ज़रूरी है, ज़रूर ध्यान से देखिए, दो दो तीन बार देखिए, इसमें कई आपको खास बातें मिलनी पाएगी, मिलेंगी। और आपको क्या लग रहा है आज जिस तरह से बाजार गिर के ऊपर भागा है, तो क्या अब बाजार अपवर्ड ही जाएगा या डाउनवर्ड? बड़े दिन हो गए डार्लिंग, लिख डालिए कमेंट, क्योंकि आप जानते हैं मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ।
share bazar में एश्योर्ड या गारंटीड प्रॉफिट की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए, या कभी भी किसी भी वक्त कोई भी अनएक्सपेक्टेड इवेंट की वजह से बहुत बड़ा घाटा हो सकता है, जिसके चलते आदमी की सारी की सारी पूंजी तबाह हो सकती है और वो फेल भी हो सकता है।
share bazar बहुत ही खतरनाक जगह है, यहाँ एक भूल ही फाइनेंशियल तबाही के लिए काफ़ी है। मैं केवल educational वीडियोस ही बनाता हूँ, मैं कोई बाय सेल recommendation नहीं देता हूँ।
चर्चा किए गए स्टॉक उदाहरण के लिए हैं और खरीदने या बेचने की कोई recommendation नहीं है। मेरा ये मानना है कि share bazar में निवेश किसी के कहने पर नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने रिस्क एपेटाइट और जानकारी के हिसाब से करना चाहिए। सदा याद रखें, जिसने ली टिप उसकी हुई डिप।
share bazar में निवेश जोखिमों के अधीन है। निवेश करने से पहले सभी संबंधित दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें। हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show MKJ talks for investment in Hindi में। <laughs> कैसे हैं आप? मस्ती? <laughs> भाई देखो, बात ये है कि मैं जो है एक मैरिज फंक्शन पे चला गया था उदयपुर, तो संडे को गया था, कल रात को ढाई बजे आया हूँ। इस करके मैं हार्दिक माफ़ी चाहूँगा कि मैं चार दिन वीडियो नहीं बना पाया। बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे थे, सर आप ठीक है कि नहीं। पर यार इन चार दिनों में जो हुआ मैं बड़ा अचंभित रह गया। अचंभित इसलिए रह गया कि मुझे तो लग रहा है बाज़ार में अभी मंदी बकी बची है, और मैंने तो देखो फील किया है कि बाज़ार ऊपर से बीस परसेंट टूटेगा, यानी छब्बीस हज़ार दो सौ पचास का बीस परसेंट लगाओ तो पाँच हज़ार ढाई सौ के आसपास होता है, तीन सौ कह लो, पाँच हज़ार तीन सौ, तो पाँच हज़ार ढाई सौ कह लो, लगभग हो गया ना। तो छब्बीस हज़ार में से दो हज़ार एक चले गए, छब्बीस हज़ार, इक्कीस हज़ार के नीचे बाज़ार को आना चाहिए, और एक्सट्रीम केस में बाज़ार बीस के भी नीचे जा सकता है। लेकिन इसमें ना एक छोटा सा कैच होता है। होता क्या है कि जो ऑपरेटर होता है वो हमसे ज़्यादा समझदार, हमसे ज़्यादा तेज, हमसे ज़्यादा चालाक होता है। वो क्या करता है, कई बार इंडेक्स को मैनिपुलेट करके रखता है, पर शेयर्स जो है ना वो उस लेवल पे ले आता है जहां आपने कल्पना भी नहीं की होती। वो पंद्रह हज़ार के लेवल पे आ जाते हैं। मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कैसे, मैं आपको बताता हूँ। ये सब जिन भी stocks का मैं नाम लूंगा, ये सब for the purpose of discussion है, there is no buy sell recommendation. पहले मैं कह दूं, मैं आपको जो बात समझाना चाह रहा हूँ ये उसका डिस्कशन के लिए। मैं अच्छे stocks लूंगा जिनको आप भली भांति पहचानते हैं, जिनके बारे में आप जानते हैं। देखिए, मैं बात करता हूँ रिलायंस की। रिलायंस का जो 52 वीक लो है वो है 1217, और उस लेवल पर बाजार में रिलायंस इस वक्त बिक चुका है। अगर आप देखेंगे ना, वन मंथ के अंदर ही देखेंगे, थ्री मंथ के, वन मंथ के अंदर देखेंगे तो बाजार में रिलायंस जो है उसने बॉटम बना लिया था 1217 के आसपास का, 1225-30 का। यानी रिलायंस लगभग अपने आज बारह सौ बहत्तर है, बारह सौ सत्रह का लो है, अपने ल, वो 1250 के नीचे तो गया ही था अभी रिसेंटली। या मैं दूसरी ऐप में देख लेता हूँ, ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, पहले पहले यहाँ दिखाता हूँ आपको, आपको मेरी बात समझ में आएगी। वो जब हम बातों को समझते हैं ना, कई में से लोग डिस्कस करते हैं, अब उनको तो बस डिस्कस करना है, लॉजिक तो समझना नहीं है, अपने को इंटेलिजेंट दूसरे को बेवकूफ़ समझना है, तो वो फिर ना बात की उतनी मज़ेदारी गंभीरता बन नहीं पाती है। देखो इंडेक्स चल रहा है हमारा कितने पर, आज कितने बंद हुआ है, चौबीस हज़ार सात सौ अठहत्तर पर, लो है बीस हज़ार सेवन सिक्सटी नाइन। लेकिन अगर आप ये देखेंगे, आप ऐसे शेयर्स को देखेंगे जैसे आपका रिलायंस है, यार मेरे को दूसरा फ़ोन चाहिए होगा यार। रिलायंस हो गया, बहुत सारे शेयर हैं जो अपने वन ईयर लो पे चल रहे हैं। अब इंडसइंड बैंक को देखिए, रिलायंस को देखिए, मतलब ये तो मैं आप दो चार आपको एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ जिनमें मैं ज़्यादा काम कर रहा होता हूँ तो इसलिए बता पाता हूँ। अदरवाइज़ तो क्या होता है ना कि आप भी समझदार हैं, आपको भी डेटा अवेलेबल है, आप उसमें देख सकते हैं। नहीं, मैं आपको बताता हूँ, देखो अब देखो रिलायंस ने इस दौरान जो बॉटम बनाया, मैं जो कहना चाह रहा हूँ वो समझिए आप। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने अभी जो बॉटम बनाया है वो 1217 का बनाया, वन ईयर लो का। ये उसने अभी 18 नवंबर के आसपास बनाया, वन ईयर लो, और यही उसका वन ईयर लो है। वन ईयर लो है बारह सौ तीन रुपये दस पैसे, और इसने जो लो लगाया बारह सौ सत्रह रुपये पच्चीस पैसे का। तो ये तो वन ईयर लो के आसपास ही चला गया। इंडेक्स तो वन ईयर लो पे नहीं आया। अब रिलायंस कोई ऐसा शेयर भी नहीं जिसको आपको टुच्चा सा शेयर है। तो होता क्या है, कई बार ना इंडेक्स ऐसे मैनिपुलेट किया जाता है, पर शेयर्स वन ईयर लो पे आ जाते हैं। तो हमें उन शेयर्स को पकड़ना है ना, यानी इंडेक्स भले इक्कीस हज़ार के लेवल पे नहीं आया, इक्कीस हज़ार से ऊपर है, पर कई सारे शेयर्स इक्कीस हज़ार के नीचे के लेवल पर आ चुके हैं। मैं इस बात को आपको इलस्ट्रेट करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो रेदर देन हम इस बात को बहस करें, कई लोगों को ना बातों को पकड़ना आता है, काम वाम तो कुछ करते नहीं ज़्यादा वो, या करते हैं तो करते भी हों मैं, लेकिन उनको मज़ा आता है बातों को खींचने में। वो इस चीज़ पे ज़्यादा स्ट्रेस देते हैं कि भैया ये ऐसा नहीं हुआ, ये ऐसा नहीं हुआ, लेकिन हमें उससे कुछ पैसे कमाई तो होगी नहीं, उससे हम आगे तो बढ़ेंगे नहीं, किसी को क्रिटिसाइज़ करके, किसी को, हमें अपने एंगल से सोचना है। जब हम कह रहे हैं कि इंडेक्स को वन ईयर लो पे आना चाहिए, तो हो सकता है इंडेक्स वन ईयर लो पे ना आए, पर बहुत सारे शेयर आ जाए, क्योंकि अब मैनिपुलेट करता ऑपरेटर भी तो हमारा बाप है ना, उसको हम कंट्रोल, डंडे मार के कंट्रोल तो मैं कर नहीं सकता ऑपरेटर को, भैया बेईमानी कर रहा है, चीटिंग कर रहा है, ऑपरेटर तो जो करेगा करने दो, हमें तो अपने लेवल पे सोचना है ना। अब जैसे मैं आपको बताता हूँ, जो वन ईयर लो है टाटा मोटर का वो सात सौ छियानवे रुपये है, छः सौ छियानवे रुपये, राउंड में सात सौ हो गया ना वन ईयर लो। और इस वन मंथ के अंदर टाटा मोटर ने जो लो लगाया है वो सात सौ साठ रुपये का लगा दिया है, यानी वन ईयर के लो के आसपास ही आ गया वो। अगर आप देखें इस तरह से चीज़ों को समझते हैं तो टाटा मोटर का जो रेट है इस वक्त वो इक्कीस बाईस हज़ार के लेवल का रेट है, वो चौबीस से सात सौ अड़सठ के लेवल का रेट नहीं है। अब जिनमें मैं काम कर रहा हूँ यार, मैं तो देखो उसी का बता पाऊंगा जिसमें मैं, जिसको मतलब मेरे रेडार पे रहते हैं। काम करने की बात तो मैं खैर गलत बोल रहा हूँ मैं, जो मेरे रेडार पे रहते हैं। अब इंडसइंड बैंक को देखिए आप, इंडसइंड बैंक का वन ईयर लो जो है नौ सौ वन ईयर लो है नौ सौ छियासठ रुपये चालीस पैसे और वन मंथ का लो भी नौ सौ छियासठ रुपये चालीस पैसे। तो ये तो अपने वन ईयर लो पे बिक गया, इंडेक्स थोड़ी वन ईयर लो पे आया। तो इसका रेट तो भाई साहब बीस हज़ार के लेवल का आ गया, बीस हज़ार पे भी इससे ज़्यादा तेज़ था वो। तो यानी कि जब हम कह रहे हैं कि बाजार वन ईयर लो पे आ जाएगा या इंडेक्स जो है इक्कीस हज़ार पे आ जाएगा, तो हमारा ओवरऑल फीलिंग है। पर क्योंकि इंडेक्स जो होता है वो एक डेकोरेटिव इंडेक्स है, यानी उसके द्वारा हम देश की प्रोजेक्शन करते हैं, तो कई बार ऑपरेटर उसको मैनेज कर लेता है और शेयर्स को वन ईयर लो पे कई सारे पे ले आता है। और हमने तो यार पैसे कमाने, कोई झगड़ा हमने ये तो प्रूव नहीं करना, मैं प्रूव कर दूं मैंने जो बोला वो ठीक है, पैसे कमाना पाऊँ, और मैं ये प्रूव मैं जो बोल रहा हूँ वो थोड़ा सा उस हिसाब से होता नहीं है, पर मैं फिर भी अपनी उस समझ को लेके पैसे कमा लेता हूँ। तो अच्छा तो वही है ना कि हमने पैसे कमा लिए। तो हमें पैसे कमाने से मतलब है, हमें ये मतलब नहीं है कि कोई हमारी तारीफ़ करे, कोई हमारे कहते हैं ना कि वो क्या कहते हैं जी कसीदे करे, क्या भाई साहब क्या कर दिया, जैसे राजा महाराजाओं के दरबार में नहीं होता था कभी बिठा देते थे राजा जी ऐसे हैं राजा जी, हमें हमें लोगों से वो नहीं चाहिए प्रेस, हमें तो नेट रिजल्ट चाहिए। तो नेट रिजल्ट ये है कि बाज़ार जो है काफ़ी कमज़ोर है और इस वक्त वो वन ईयर लो यानी लगभग इक्कीस बाईस हज़ार के लेवल तक ऐसा है कि इंडेक्स आएगा। पर इसमें क्या चाहिए कि हो सकता है इंडेक्स प्रैक्टिकली 20 परसेंट ना गिरे, इक्कीस हज़ार के लेवल पे ना आए, लेकिन बहुत सारे शेयर इक्कीस हज़ार क्या बीस हज़ार उन्नीस हज़ार के लेवल के रेटों पे आ जाएंगे। तो as a smart prudent investor, जो लोग stocks में काम करते हैं, मैं जैसे stocks में काम करता हूँ, तो हमें ऐसे शेयर्स को आइडेंटिफाई करके सही मौके पे लेना है, क्योंकि जब यहाँ से बाज़ार वापस भागेगा तो पक्की बात है एक बार जब ये बैड फेज निकाल देगा तो तीस हज़ार का लेवल तो काटेगा ही काटेगा। मैं इसमें एक बात और बता देता हूँ, कई बार क्या होता है ऑपरेटर बहुत स्मार्ट होते हैं, वो ना लोगों में भय नहीं पैदा करना चाहते। देखो निवेशक दो तरह के होते हैं, एक होते हैं लॉन्ग टर्म निवेशक, अगर बाज़ार बहुत गिर जाए तो लॉन्ग टर्म निवेशक भी मार्केट से निकल जाते हैं, उनके अंदर अगर भय आ जाए तो कई बार उससे क्या मार्केट की हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। तो ऑपरेटर कई बार क्या कहता है कि कहते हैं जैसे हमारे घर में सफ़ेदी हो रही है, सारा घर गंदा हो रहा है, हम क्या करते हैं अपना ड्राइंग रूम साफ़ सुथरा रख लेते हैं। पहले ड्राइंग रूम में सफ़ेदी करा ली, वहाँ अच्छा सेटिंग कर दी, बाकी हमने कहा भाई पेंटर से घर तू करता रहे, कोई दिक्कत नहीं, ताकि कोई भी आए उसको लगे घर इनका अप टू डेट है, रेडी है। तो इसी तरह बाज़ार में इंडेक्स को एक ड्राइंग रूम की तरह इस्तेमाल किया जाता है, एक पीस जिससे वो प्रेजेंट किया जाता है, अभी सब ठीक है, इतनी इतनी गिरावट नहीं, क्योंकि इतने शेयर गिर गए हैं, लेकिन आदमी क्या बोलता है अभी खास तो गिरा नहीं, इंडेक्स तो यार कोई टॉप के पास ही है, nifty बैंक देखो मेरे को टॉप के पास है, मिड कैप देखो वो भी अपने लाइफ टाइम हाई के पास है, पर शेयरों की तो मम्मी पापा पर कर रखी है। तो हमें क्या फ़र्क पड़ता है कोई चीज़, इंडेक्स तो क्या एक रिप्रेजेंटेटिव है, वो रहे लाइफ टाइम हाई के बाद, हमें तो शेयरों को ढूंढ ढूंढ के उनमें मज़े करने हैं ना। तो इस कॉन्टेक्स्ट में मैं कह रहा था। और जो बात मैंने आपको समझाई। तो बाज़ार अपने एक ऐसे दर्शन दे रहा है बहुत लो लेवल पे, वहीं पर अच्छे व्यक्ति को उन शेयरों को पकड़ना है जो बीस हज़ार, इक्कीस हज़ार या उसके नीचे के लेवल के रेटों पे आगे, प्रोवाइडेड वो कंपनी भी स्ट्रांग हो। अगर देखो कंपनी ख़राब है, कंपनी में कुछ है ही नहीं, दम ही नहीं है, उसके कुछ एडवर्सिटीज़ हो गई हैं, वो तो ख़त्म होने वाली है, फिर देखो उस कंपनी के बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, उसका बीटा बड़ा हाई है, फिर उसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन अब ये चीज़ आपको समझनी है। तो अब आप, मेरे को लगता है मेरी बात आधे लोगों को तो समझ में नहीं आई होगी, क्योंकि आधे लोग तो क्या होता है, कहते हैं दो जमा दो चार ही समझेंगे, दो जमा दो पाँच और दो जमा दो तीन नहीं समझ में आता, क्योंकि जब दो जमा दो पाँच होता है तो मतलब एक रुपये ब्याज का हो जाता है, जो दो जमा दो तीन होता है तो एक रुपये टैक्स कट जाता है, इनकम हो तो दो जमा दो चार माइनस एक रुपये टैक्स तो वो तीन बन गया। अगर बैंक में जमा कराएं तो दो जमा दो चार प्लस इंटरेस्ट एक, वो पाँच बन गया। यानी सब्जेक्टिव बातें होती है ना, तो मैंने जो बात कही बहुतों को समझ में नहीं आ रही होगी, तो वो उनसे मैं कहूँगा कि बेटा थोड़ा समझने की कोशिश करें। तो मेरा ओवरऑल कहने का मतलब ये है, मैं इसको समराइज़ कर रहा हूँ कि भैया बाज़ार ऐसे दौर पे है जहाँ वो अपने वन ईयर लो के आसपास आ गया है, आ जाएगा, और लेकिन इंडेक्स लेवल पे नहीं भी आता तो शेयर लेवल पे तो काफ़ी नीचे के लेवल पे बाजार आ जाएगा। तो एज ए प्रूडेंट इन्वेस्टर हमें उसमें काम करना है, क्योंकि देखो पहले भी पास्ट में भी ऐसा हुआ है, हमें लगा था कि बाज़ार जो है गिर जाएगा, वो बाज़ार में इंडेक्स तो नहीं गिरा पर शेयर बहुत नीचे आ गए। इस वक्त जो शेयरों के रेट है ना भाई साहब, जो, जो बहुत सारे शेयरों के रेट में, जो सब हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहेंगे क्योंकि इंडेक्स ऊपर मेंटेन्ड है तो किसी तरीके से मेंटेन किया गया है। तो होता क्या है, ऑपरेटर तेज होता है, वो कई बार इंडेक्स को ऊपर कुछ शेयरों की मदद से मेंटेन कर लेता है। आप देखो जहाँ एच डी एफ सी को नहीं गिराया, एच डी एफ सी को भगा दिया, तो nifty बैंक तो एच डी एफ सी की वजह से टिका हुआ है, आई सी आई सी आई बैंक की वजह से टिका हुआ है, पर बाकी शेयर देखो बहुत ज़्यादा गिर गए, चेक करके देखो आप बैंक के शेयर। इसी तरह ना ऑपरेटर मैनेज कर, इसको बड़ी शक्ति होती है, अपार शक्तिशाली है। तो हमें तो ये हमें तो ये समझना है कि भाई इस बुरे फेज में इंडेक्स जो है समझिए अपना ट्वेंटी परसेंट के लेवल मान के चलें मेंटली कि भाई इंडेक्स लगभग ट्वेंटी परसेंट के लेवल पे गिरता और सारे शेयर गिरते, तो जो उससे ज़्यादा गिरे हुए हैं उन शेयरों को हमें मान के चलना पड़ेगा कि ये अपने काफ़ी नीचे के रेटों पे आ गए, क्योंकि बाज़ार कभी भी टर्न भी ले सकता है। ऐसा नहीं है कि हम बैठे रहें। अब होता क्या है कि देखो मैंने आपसे कह दिया भाई इक्कीस हज़ार के लेवल पे nifty फिफ्टी आएगा, ऐसे मैंने सोच लिया, तो अब कई अब मैं ये भी सोच सकता हूँ जब तक वो इक्कीस हज़ार नहीं आएगा मैं शेयर नहीं खरीदूंगा, पर मैं डेली बेस पे शेयर खरीदता हूँ। मैं ये देख लेता हूँ ऐसे कौन से शेयर हैं जो इक्कीस हज़ार के लेवल के हिसाब से भी नीचे है, क्योंकि अब हो सकता है इंडेक्स आए ना इक्कीस पे, और अगर सचमुच इक्कीस आए जो अभी नीचे गिरे हैं उनको ऊपर चढ़ा दिया जाए, दूसरों को गिर दिया जाए। इंडेक्स मैनिपुलेशन बहुत बड़ी चीज़ है जिसको आदमी नहीं पकड़ पाता। जो इंडेक्स के हिसाब से चलता है ना वो भी मारा जाता है अगर वो शेयर्स में काम कर रहा है। हाँ, जो nifty फिफ्टी में काम कर रहा है वो इंडेक्स के हिसाब से चल सकता है। तो मेरा ख्याल तो आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी, आ गई है तो कमेंट में लिख दीजिए। अब हम बात करते हैं बाकी की चर्चा, क्योंकि मैंने इतने दिनों आपको मिस किया ना, मैंने कहा थोड़ा अच्छे से बातों को बता दूं। देखो अभी भी देखिए आप जो यूएस डॉलर इंडेक्स में हायर टाइम पे आया हुआ है, ऑलमोस्ट ऑल टाइम हाई पर है इस वक्त। ये ये नवंबर बाईस का लेवल छोड़ दो, नवंबर 22 2024 का, अदरवाइज पूरे साल के हाईएस्ट लेवल पे। 2023 के भी एक, एक ये अक्टूबर 3 का छोड़ दो, हाईएस्ट लेवल पे, और 2022 को नहीं काटा। तो डॉलर इंडेक्स कोई अच्छे लेवल पे नहीं है। क्रूड भी थोड़ा सा आप देखो, जिसने बॉटम बनाया था यहाँ पे इकहत्तर पचास का, वहाँ से थोड़ा सा बढ़ गया, हल्का सा नेगेटिव। रुपया तो देखो बहुत ही कमज़ोर हो गया है, तो ये तो फुल टॉस नेगेटिव है। और ये अगर आप देखेंगे 4.344, ये फिर से 10 ईयर ट्रेजरी यील्ड बढ़ती जा रही है, तो ये भी अपने आप में नेगेटिव है। अब 10 ईयर ट्रेजरी यील्ड फिर बढ़ गई, हमें लग रहा था गिर रही है, फिर बढ़ गई, तो ये भी अपने आप में नेगेटिव है। तो अंतर्राष्ट्रीय इंडिकेटर कोई भी कंड्यूसिव नहीं है। मेरे पीछे जिन दिनों मैंने वीडियो नहीं बनाई, बाजार में लगातार नेट बिकवाली आई थी। एक बार देख लो एफ आई का डेटा आ गया हो, आज एफ एन ओ का डेटा नहीं है, वो मैं आपको अलग से अपने Telegram channel पे शेयर कर दूंगा।
नहीं आया अभी सुबह।
अगर आपने मेरा Telegram channel नहीं ज्वाइन किया, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उससे ज्वाइन करें। उसमें खास खास बातें डालता हूँ। आजकल थोड़ी पोस्ट कम हुई है, धीरे धीरे बढ़ाऊंगा। आज क्योंकि एफ आईज ने खरीदा है तो डी आईज ने बेचा, और कुल मिला के नेट खरीदारी आई है। और आज बाजार के अंदर ना बहुत हंगामा आ रहा है, मैं बताऊँ हंगा, पहले इसको भी देख ले, ख़त्म करें, ये तो भाई आया नहीं है। अब देखोगे आज हंगामा ये रहा है कि ओवरऑल तो मिले जुले संकेत हैं, कुछ गिरे हुए हैं, कुछ बढ़े हुए हैं, और ज़्यादा भी बहुत नहीं बढ़े हुए। लेकिन प्रैक्टिकली देखो ना, आज जो भागा था, आज एक हज़ार छप्पन शेयर बढ़े हुए थे, 1432 गिरे हुए थे। भारती Airtel, Ramco, Paytm, Page Industries, ये तो गोली हुए पड़े हुए थे। SAIL, NMDC, Chola investment, Shriram finance बिल्कुल गिरे पड़े थे। अब nifty 50 का देखो, आज का वेरिएशन देखो, आप भौचक्के रह जाओ, 600 पॉइंट का वेरिएशन है आज। आज ही आज में इतने सारे शेयर थे जो अपने वन ईयर लो पे बिक गए या वन ईयर लो के आसपास आ गए आज ही आज में, जबकि इंडेक्स अपने वन ईयर लो से बहुत ऊंचा है। अगर देखो वन ईयर लो क्या है बाजार का, 20,770, और वो 24,100 रहा, तो भी देखा जाए तो ढाई तीन हज़ार पॉइंट तो ऊपर है, तीन हज़ार पॉइंट ऊपर, तीन भी क्यों, हाँ साढ़े तीन हज़ार पॉइंट ऊपर में आज का लो बना था, साढ़े तीन हज़ार पॉइंट ऊपर, यानी यहाँ से बाजार अभी 15% गिरे तब आएगा बीस हज़ार वन ईयर लो। पता नहीं यहाँ मेरी बात कैच कर रहे नहीं कर रहे, लेकिन शेयर आज बहुत सारे वन ईयर लो पे थे, उसके आसपास थे। तो ये ही हमें स्ट्रेटेजी बनानी है। हम ना चीज़ों को बदल नहीं सकते, हम इस गेम में ये नहीं कह सकते चीटिंग हो गई, चीटिंग हो गई। 42 शेयर बढ़े हुए थे, 8 शेयर घटे हुए थे। हमें तो ये देखना हुआ क्या था। देखो आज क्या हुआ, सुबह से बाजार गिरा, एक बड़ा बॉटम बनाया, फिर पागलों की तरह चढ़ता रहा। हर बार लगा अभी गिरेगा अभी गिरेगा, पहले तो लगा था ब्लैक फ्राइडे हो जाएगा। और मैंने तो इस फेज में बहुत बड़ी खरीदारी करी और ये फेज सिर्फ मैं वॉच करता रहा। इसमें एक तो मैंने बढ़िया स्ट्रैटेजी बनाई थी आज। आज जो भाग रहे थे स्टार परफॉर्मर थे Bharti Airtel, Kotak Mahindra, ITC, HUL, UltraTech cement, Titan company, HCL tech.
गिर रहे थे Shriram finance, Tata steel, IndusInd bank, Hindalco, JSW steel, आपका एसबीआई लाइफ, ट्रेंट, ये सब गिरे पड़े थे। और आज भी बाज़ार में जो है आरएसआई बड़ा मजबूत है, एमएसीडी में तो काफ़ी दिन से कमजोरी आ रही है, लेकिन आज की कैंडल ने कहते हैं ना जो भी ये बैकलॉग था इतने दिन का ख़त्म कर दिया। जो बाज़ार चार दिन गिरा था, एक दो तीन चार पाँच दिन गिरा था, आज छः दिन का हाई बना लिया। छः दिन क्या, इसका भी हाई बना लिया। आज देखा जाए तो इस फेज़ की हाईएस्ट क्लोजिंग दी है, हाई तो नहीं बनाया पर इस फेज़ की हाईएस्ट क्लोजिंग दी है बाजार ने, कमाल कर दिया बाजार ने। क्योंकि इस दिन जो ऊपर तो गया था लेकिन क्लोजिंग तो यही हुई थी ना इस फेज़ की। और कैंडल आज की बहुत ज़्यादा बुलिश है और इस कैंडल को हम बुलिश एनगल्फिंग कैंडल कहते हैं। और ये मल्टीपल डेज की बुलिश एनगल्फिंग कैंडल है, सिक्स डेज की। तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल है। प्रैक्टिकली हो सकता है सोमवार को बाजार खुले तो पच्चीस भी कट जाए। इस तरह से कैंडल की अपनी जोड़ आजमाइश है, लेकिन ऑपरेटर इस वक्त गेम खेल रहा है। तो अगर हम इंडेक्स की गेम खेल रहे हैं तो अलग है, स्टॉक की खेल रहे हैं तो अलग है। तो आप हर व्यक्ति को अपने लेवल से हिसाब लगाना है। <clears throat> ऑपरेटर हमारे दिमाग में ये बिठा रहा है इंडेक्स के द्वारा कि मंदा नहीं आया, पर शेयर वाइज तो अच्छी खासी बैंड बजा देता है वो। अब आप ये देखो, अब जाके मैक्सिमम पेन जो अगर आप देखेंगे अगले वीक का जो है वो आ गया इधर छब्बीस हज़ार पे, और सेकंड हाईएस्ट चौबीस हज़ार पाँच सौ पे। तो कितनी वास्ट रेंज है। पुट राइटर्स कल तेईस हज़ार पाँच सौ पे हाईएस्ट थे, आज चौबीस हज़ार पाँच सौ पे, और कॉल राइटर्स जो है वो छब्बीस हज़ार बैठे हुए, यानी इतना भयंकर डर मचा हुआ बाजार के अंदर। और ये सभी लेवल्स पे देखोगे ओपन इंटरेस्ट जो है अच्छा खासा है, यानी लोगों को समझ नहीं आ रहा है। हर लेवल पे कॉल राइटिंग पुट राइटिंग हुई पड़ी है, लोग कंफ्यूज्ड हैं। और मंथली वाला देखेंगे तो इंडिविजुअल लेवल पे पुट राइटर्स अभी भी अपना डेरा जमा के बैठे हैं, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट चौबीस हज़ार पे, कॉल राइटर्स का हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट छब्बीस हज़ार पे, मैक्सिमम पेन जो है चौबीस पाँच सौ पे आ गया, जो कल किस पे था, सत्ता चौबीस हज़ार पे था। ये अपने आप में थोड़ा तेजी का संकेत है। लेकिन एक बात नोट करोगे, इधर भी ओपन इंटरेस्ट कम हुआ, इधर भी ओपन इंटरेस्ट कम हुआ, इधर भी ओपन इंटरेस्ट कम हुआ, ओपन इंटरेस्ट इधर बढ़ा है और इधर बढ़ा है, यानी जहां बाजार है उसके आसपास तो कम ही हो गया, लोग दूर दूर बजा के बैठ गए। ये भी एक देखने वाली बात है। पीसीआर में कितना भारी फर्क आया देखिए, पॉइंट सेवन सेवन जिसको आप कह सकते हो ओवरसोल्ड है, वन पॉइंट जीरो फोर यानी ओवरसोल्ड तो बिल्कुल ही खत्म हो गया। मंथली वाला उल्टा गिर गया, देखो चेंज देखो, वीकली वाले में इतना उठाव है, मंथली वाले में गिराव है, यानी कहीं ना कहीं ना बाजार में षड्यंत्र चल रहा है। जो ऑपरेटर जो है इंडेक्स दिखाकर हमें ऐट रहा है, कहते हैं ना सौ का नोट दिखाया और पाँच सौ का खींच लिया, वो वाली बात है। nifty बैंक में छः बढ़े हुए थे, छः गिरे हुए थे। nifty बैंक को तो मैनेज किया हुआ है H D F C bank और आई सी आई सी आई बैंक से, मैं बता रहा हूँ।
बाजार कल बंद हुआ तिरपन दो सौ सोलह में, आज उससे कम खुला तिरपन एक सौ नौ पे, भाग नीचे डाउन बॉटम बनाया बावन दो सौ चौंसठ का, फिर भाग खड़ा हुआ, पीक बना दिया तिरपन हज़ार छः सौ चौवन का, लाइफ टाइम हाई से जस्ट आठ सौ पॉइंट दूर, और तिरपन हज़ार पाँच सौ तिरासी का जो क्या है बाजार में क्लोजिंग दिखाई। अब देखो शेयर वाइज देखो कितने शेयर अपने लाइफ टाइम हाई से नीचे, nifty के देख लो अपने लाइफ टाइम से बहुत नीचे, पर क्या है nifty बैंक कैसे खड़ा हुआ खड़ के लाइफ टाइम पे, लेकिन शेयर वाइज देखो तो बहुत नीचे। देखो आप आईडीएफसी बैंक देखो क्या पीस रखा है, देखो आईडीएफसी बैंक का मैं आपको बताता हूँ वन ईयर लो क्या है, आपको लगेगा मेरी बातें एक्चुअली क्या समझ नहीं आती है बच्चों को कई बार ना, वो, वो, वो उनको बस दिमाग नहीं लगाना ना, वो भी ठीक है, बच-, आदमी कितना दिमाग लगाएगा यार, बताओ ऑपरेटर कितना शातिर होता है, उससे हम आप और मैं थोड़ी जीत सकते हैं। आप बताओ मैं और आप कैसे जीत सकते हो? ऑपरेटर तो ऑपरेटर तो शातिर आदमी होता है भाई। अब देखो इसका वन ईयर लो है फिफ्टी नाइन रुपीज़ थर्टी पैसा, और ये एक महीने इस महीने बासठ रुपये चालीस पैसे तक नीचे बिक गया, यानी और अभी भी चौंसठ रुपये तेईस पैसे पे है, तो ये तो वन ईयर लो के पास ही पहुंचा हुआ है, सात आठ परसेंट का फर्क है सारा। यही तो चीज़ समझ नहीं है ना, जो नहीं समझ आया। इंडसइंड बैंक देखो ये वन ईयर लो पे ही है, इसको तो हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप ऐसे लिस्ट उठाएंगे तो आपको नजर आएगा शेयर वाइज अलग कहानी है और स्टॉक इंडेक्स वाइज अलग कहानी। अब इसकी भी कैंडल आज की तो बड़ी ज़बरदस्त है, ये lower Bollinger band middle Bollinger band तक नीचे गई और फिर ऊपर आ गई, और एक दो तीन चार पाँच क्लोजिंग को इसने ख़त्म कर दी, छः ये भी इसने भी हाई इस रेंज की हाईएस्ट क्लोजिंग दी है, क्लोजिंग इस रेंज की हाईएस्ट है, चेक करो विक तो ऊपर गई है पर क्लोजिंग इस रेंज की हाईएस्ट है। और ये इसका एमएसडी पाँच दिन से तो बेरिश है और ये सिक्सटी फोर है। अब बाजार उन्होंने ऐसा गर्म कर दिया है कि टेक्निकली लग रहा है बहुत तेज है, नया भाग सकता है एकदम, और हो सकता है आ, कहते हैं वो दिखाया और एकदम घेर दिया, ऐसा खतरा बाजार में बना हुआ है, ये हमें सावधानी से रखना है। तो जो इस वक्त शेयर वाइज काम करता है समझदारी से, अच्छे अच्छे शेयर जो उसको लग रहा है अपने बॉटम बना चुके हैं, शेयर वाइज बॉटम अलग है, इंडेक्स वाइज बॉटम अलग है, ये बात हमें समझनी है इन शॉर्ट। मेरे इस फीलिंग है, बाकी मैं गलत भी हो सकता हूँ। तिरपन हज़ार पाँच सौ पे बाजार बंद हुआ और तिरपन हज़ार पे मैक्सिमम पेन है, सेकंड हाईएस्ट तिरपन पाँच सौ पे है। पुट राइटर्स का जो ओपन इंटरेस्ट है वो आगे आ गया, तिरपन हज़ार पे आ गया। कॉल राइटर्स अभी वहीं टिके हुए हैं और वो ऊपर के रेटों पे अपना ओपन इंटरेस्ट कम कर रहे हैं, सिर्फ तिरपन हज़ार पे उन्होंने बढ़ाया। तो मिले जुले से डाटा है जो क्लियर कट इंडिकेशन नहीं दे पा रहा, ये बता रहा है केओस है। और पीसीआर जो पॉइंट एट नाइन था काफ़ी नीचे आ गया था, अब एक रीजनेबल लेवल पे पॉइंट नाइन थ्री पे आ गया।
तो अब मैंने क्या किया भाई, मैं तो देखो हर तरह से काम कर रहा हूँ, मैं तो इस वक्त जो है थोड़ा बहुत गेम ही बना रहा हूँ, अच्छी कंपनी में शेयर कर रहा हूँ। मैंने छः कंपनी में बड़ी भारी मात्रा में शेयर खरीदे, फिर मैंने देखो एक कॉल भी बेची। बनता है जब इतना शेयर खरीदोगे कॉल बेच दो, ताकि अगर मार्केट गिरे कॉल उठी मुझे इसका प्रॉफिट आ जाए, और अगर मार्केट भारे तो कॉल आईटीएम हो जाएगी, शेयर्स की डिलीवरी दे देंगे तो तुम्हारा शेयर अच्छे रेट पे निकल जाएगा, तो एक प्रॉफिट बुकिंग हो जाएगी। यानी बुरे वक्त में भी प्रॉफिट कमाने का जुगाड़ बनाया हुआ है। और दो मैंने M K J share call strategy भी लगाई, एक तो ब्लैंक कॉल बेची समझ लो, और एक मैंने पुराने पहले खरीद रखे थे शेयर, कॉल आज बेच दी, रेट अच्छा हो गया तो बाद में। और कुछ शेयर जो मैंने क्या करा, शेयर खरीदे तो कॉल, उसमें मैं थोड़ी सावधानी बरतता हूँ। कैसे, जैसे मुझे लग रहा है भाई मेरे पास शेयर रहने चाहिए, बाजार भाग गया तो क्या होगा। अब मान लो लॉट साइज है, एग्जाम्पल के लिए है, एग्जाम्पल पाँच सौ का लॉट साइज है, तो मैं शेयर खरीद लेता हूँ सात सौ, पाँच सौ की कॉल बेचता हूँ। उससे क्या होगा, अगर बाजार भाग जाएगा तो पाँच सौ के शेयर तो अच्छे प्रॉफिट में निकल जाएंगे, कॉल I T हो जाएगी। वो जो दो सौ के शेयर ब्लैंक पड़े हैं वो तो बहुत मोटा प्रॉफिट देंगे ना। और फिर मान लो अगर बाजार नहीं भागता, गिरता है तो फिर नीचे एक्यूमुलेट करता रहता हूँ। इस तरीके से मैं अपनी तरफ से बाजार को कब्जा करके चल रहा हूँ कि बाजार भाग जाए तो रिग्रेट कम से कम हो, और गिर जाए तो जो मौके मिले उसका हम फ़ायदा उठा पाए। ये सारी की सारी रणनीति है। अब इसी तरह की बातें मैं आपको वीडियोस के द्वारा, डेमोस के द्वारा, अच्छा ग्रीड का पार्ट रह गया था, ग्रीड काफ़ी हो चुका है, एक्सट्रीम ग्रीड होने वाला, आज ग्रीड बहुत बढ़ गया है। तो अब ये सब बातों के द्वारा मैं सिर्फ आपको क्या बताने की कोशिश करता हूँ, मैं आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ रिस्क मैनेजमेंट, कैश मैनेजमेंट, हारना नहीं है हमें, एक ही बात पर जीत जाएंगे हम, ये एक हमें फिलॉसफी रखनी है। प्रभु अगर संग है, ये मैं वीडियोस के द्वारा, डेमोस के द्वारा, सिनॉप्सिस के द्वारा आपको सिखाता हूँ। अगर आप भी मेरे स्टूडेंट बनना चाहें तो व्हाट्सएप के स्टूडेंट बनना चाहें तो मेरी टीम को कॉल करिए सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर, seventy eleven three twenty three zero double seven, या आप यूट्यूब पे भी मेंबरशिप सेक्शन में जाके बन सकते हैं। DMAT Account नहीं खुलवाया तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या मेरी टीम को कॉल कर लो, पूरी मदद पूरी हेल्प आपको करेगी। इसी के साथ साथ bye bye, God bless you, happiness, और आप stock market के बेताज बादशाह बने।